नमस्कार। आज हम आपको बताएँगे कि बैटरी चार्जिंग करते समय कोई बैटरी है हमारे पास, उसकी चार्जिंग करंट कितनी होगी, कैसे पता करेंगे। मान लीजिए एक बैटरी है 1000 मिली एम्पियर आवर। मेरे पास एक पुरानी बैटरी है, N I M H battery है, इस पर लिखा है यहाँ पर छोटा छोटा 1000 मिली एम्पियर आवर, तो हमने इसीलिए 1000 मिली एम्पियर आवर की रेटिंग ले ली है। अब जो 1000 मिली है वो 1 ampere के बराबर होता है, तो आप कह दीजिए 1000 मिली एम्पियर आवर या 1 ampere आवर, बात एक ही है। तो जो चार्जिंग करंट है वो 10% या 20% ले सकते हैं। तो इसका 10% कितना होगा, 100 मिली एम्पियर। तो 10% लेने का मतलब है जो भी रेटिंग लिखी हो उसका 10%। यहाँ 1000 लिखा था तो हमने 100 ले लिया, अगर यहाँ 2000 लिखा होता तो हम 200 लेते। अगर हम 20% लेते हैं तो इसी 1000 का 20% 200 मिली एम्पियर हुआ, ठीक है ना। तो आप ये भी ले सकते हैं, ये भी ले सकते हैं। अब अगर आप 10% लेंगे तो एक घंटे में 100 मिली एम्पियर, 10 घंटे में 1000 मिली एम्पियर आवर, मतलब ये बैटरी 10 घंटे में पूरी चार्ज हो जानी चाहिए 10% लेने पर। मगर ऐसा होता नहीं, क्योंकि कुछ उसमें लॉसेस होते हैं, तो 10 घंटे की जगह उसमें 14-15 घंटे लग जाते हैं। इसी प्रकार अगर आप 20% करंट से चार्ज करें 200 मिली एम्पियर से इसको, तो 5 घंटे में पूरा चार्ज हो जाना चाहिए। 5 घंटे कैसे आया? 1000 डिवाइडेड बाई 200, ठीक है। तो 5 घंटे में चार्ज हो जानी चाहिए, लेकिन ये चार्ज होगी नहीं क्योंकि उसमें लॉसेस होते हैं, तो 5 जगह 6 या 7 घंटे लगेंगे। तो जो ओवरनाइट चार्जिंग के लिए होता है वहाँ 10% आप ले सकते हैं, तो 10 की जगह करीब 13, 14, 15 घंटे में बैटरी चार्ज हो जाएगी, ठीक है। अब मान लीजिए 20 एम्पियर आवर की बैटरी है, तो 20 एम्पियर आवर की बैटरी बड़ी बड़ी होती है, छोटी वाली नहीं। तो 20 का 10% कितना हुआ, 2 ampere, और 20% कितना हुआ, 20 का 4 ampere. तो 20 एम्पियर आवर की बैटरी को 2 ampere से चार्ज करेंगे तो करीब 10 से 15 घंटे में ये चार्ज होगी। छोटी बैटरी है तो ये, बड़ी बैटरी है तो ये, और ज़्यादा हो जाएगी तो 10% आप ले लीजिए। आप ज़्यादा परसेंटेज लेंगे तो ज़्यादा करंट फ्लो करानी पड़ेगी, तो वो जल्दी चार्ज होगी।
जो फास्ट चार्जर होते हैं या आपको बहुत फास्ट चार्जिंग करनी है तो 20 परसेंट से भी ज़्यादा करंट ले सकते हैं, लेकिन जितनी कम करंट से चार्ज करेंगे तो बैटरी की लाइफ अच्छी आती है। अगर आप 20 परसेंट से भी ज़्यादा करंट लेंगे, फास्ट चार्जिंग करनी है तो चार्जिंग जल्दी हो जाएगी, लेकिन कम करंट लेने से बैटरी की लाइफ अच्छी आती है। अब आज यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।